Hello friends, welcome to my channel. Friends, इस चैनल पर ये जो डबल एक्सल साइज़ में हाफ़ बाजू जेंट्स sweater को मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू किया हुआ है। आज इसका ये पार्ट नंबर पाँच है। आज की इस वीडियो में मैं आपको वी गले की बुनाई करना बताऊँगी कि इसमें हमें फंदे कितने उठाने हैं और इसकी बुनाई कितनी और कैसे करनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, गले की बुनाई करने के लिए मैंने ये 10 नंबर की डबल पॉइंटेड सिलाइयाँ ले ली हैं। अब जैसे कि 10 नंबर से हमने नीचे इसमें बॉर्डर बनाया है, 10 नंबर से ही आर्म होल बनाई है, तो 10 नंबर से ही इसका हम गला बनाएँगे। अगर आपकी ऊन नॉर्मल वाली है, तीन प्लाई वाली नहीं है, तो उसके लिए आप गला बुनने के लिए इस तरह से जो डबल पॉइंटेड सिलाइयाँ होती हैं वो 11 या आप 12 नंबर की ले सकती हैं। तो ये देखिएगा, अब इसमें हम ऊन जॉइंट करेंगे। तो इसमें हम जो ऊन जॉइंट करेंगे यहाँ से बांध लेंगे ताकि जो फंदे उठाने वाली लाइन है वो नीचे की तरफ चली जाए। तो आप देखिए, या तो यहाँ से जॉइंट कर सकती हैं या फिर आप इस वाले सिरे से जॉइंट कर सकती हैं। तो मैं यहीं से धागा बांध देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, धागे को मैंने इस तरह से बांध दिया है। अब मैं यहाँ से इसमें फंदे उठाना शुरू करूँगी। तो ये जो इसका बैक साइड का पार्ट है, इसमें यहाँ से यहाँ तक मैं 45 फंदे उठाऊँगी। तो इस तरीके से हम यहाँ पर सिलाई डालेंगे और यहाँ से फंदे उठाना शुरू करेंगे। हमने बिल्कुल किनारी के साथ साथ फंदे उठाने हैं ताकि फंदे उठाने के बाद जो लाइन बनती है वो ज़्यादा मोटी ना बने। तो बिल्कुल किनारी के पास से ऐसे सिलाई डालिएगा और फंदे से फंदा मिलाते हुए आप इसमें 45 फंदे उठा लीजिएगा। और अगर आपकी नॉर्मल वाली ऊन हो तो आप सैंतालीस से 48 फंदे उठा लीजिए। तीन प्लाई वाली ऊन में 44 से 45 फंदे काफ़ी हैं। तो मैं ऐसे करते हुए ये बैक साइड के 45 फंदे उठा लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसके बैक साइड वाले पार्ट में हमने 45 फंदे उठा लिए हैं। अब हम ये फ्रंट वाली साइड पर फंदे उठाएँगे। तो यहाँ पर 90 से पचानवे फंदे देखिए यहाँ तक हम उठा लेंगे। तो 90 भी हो सकते हैं, बानवे, तिरानवे, चौरानवे, पचानवे, पचानवे से ऊपर फंदे नहीं होने चाहिए लास्ट 95 तक। तो ये देखिए इस वाली सिलाई को हम छोड़ देंगे, एक एक्स्ट्रा सिलाई और लेंगे और अब हम यहाँ से इस तरह से फंदे उठाना शुरू करेंगे। तो बिल्कुल किनारी के पास पास से आप सिलाई डालते जाइएगा और फंदे से फंदा मिलाते हुए आप 90 से लेकर पचानवे तक फंदे इसमें उठा लीजिएगा।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ तक एक पार्ट के मैंने 93 यानी तिरानवे फंदे उठा लिए हैं। तो आप भी इसी तरह से 90 से पचानवे तक बीच में जो भी आपके फंदे होते हैं उतने उठा लीजिए। अब हमें ये ध्यान में रखना, जितने फंदे इस साइड पे हमारे बनते हैं उतने ही फंदे हमें इस साइड पर उठाने, क्योंकि अगर कम ज़्यादा होंगे तो गले की जो शेप है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए तिरानवे फंदे हमने इसमें उठाए हैं। अब हम ये तीसरी सिलाई लेंगे। अब देखिए इसमें हमने बीच में जो एक फंदा फली बनाने के लिए छोड़ते हैं वो नहीं छोड़ा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, पहले ये सारे फंदे उठा लेंगे। जब हम बुनाई करते हुए आएंगे तो यहाँ से हम एक ये जो हमारा धागा होता है इसको उठा के एक फंदा बना लेंगे, तो वो हम एक्स्ट्रा बुनेंगे। तो अब हम इनको यहीं पर छोड़ देंगे, अपनी तीसरी सिलाई लेंगे और अब हम यहाँ से इसमें फंदे उठाना शुरू करेंगे। तो तिरानवे फंदे हमने दूसरी साइड पर रखे हैं तो तिरानवे ही इस वाली सिलाई में होंगे। तो बिल्कुल फंदे से फंदा मिलाते हुए अब 93 यानी तिरानवे फंदे मैं इस सिलाई में यहाँ से लेकर और यहाँ तक उठा देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारे फंदे मैंने उठा लिए हैं, 93, 93 और 45 यानी 45, तिरानवे और तिरानवे, ये फंदे हमारे हो गए हैं। अब इसे हम बुनना शुरू करेंगे। तो ये देखिएगा, यहाँ से हमें एक फंदे को उल्टा बनाना है और एक फंदे को सीधा बुनना है। देखिए एक फंदा हमने उल्टा बनाया, धागे को पीछे करेंगे, जो सीधा फंदा है इसको हम बैक साइड से सीधा बुनेंगे, फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा उल्टा बना देंगे, क्योंकि ये इसकी पहली सिलाई है। मैं आपको इसकी दो सिलाइयाँ पूरी बना के दिखाऊंगी। तो देखिए फिर से हमें एक फंदा सीधा बनाना है, तो बैक साइड से सिलाई डालेंगे और एक फंदे को सीधा बुन देंगे। अभी फंदे उठाए हैं, थोड़े से टाइट हैं, तो थोड़ा-थोड़ा आगे करते जाइए और इनको आराम से बना लीजिए। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदे को बैक साइड से सीधा बनाएंगे। ऐसे करते हुए हम यहाँ तक के फंदे इस सिलाई में बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बैक पार्ट के जो फंदे हैं वो मैंने बना लिए हैं। अब यहाँ पर लास्ट का फंदा मेरा उल्टा आया है, तो अब हम ये जो फ्रंट वाली साइड के फंदे हैं इनको बनाएंगे। थोड़ा सा इनको इस तरह से आगे कर लेंगे। अब ये वाला फंदा उल्टा आया है तो इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे। धागे को पीछे करेंगे, इस फंदे को बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे और यहाँ पर इस धागे को टाइट कर लेंगे और इस सिलाई में सीधा बुन लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा ये उल्टा, फिर धागा पीछे और बैक साइड से सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम सीधा बना देंगे। तो इसी तरह से अब इस सिलाई में जो हमारे 93 यानी तिरानवे फंदे हैं, उसमें से हम बानवे फंदे बना लेंगे, एक फंदा यहाँ पर छोड़ देंगे। तो यानी बानवे फंदे मैं अब एक उल्टा और एक सीधा करते हुए इस सिलाई में बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बानवे फंदे मैंने बना लिए हैं, एक फंदा हमारा ये बच गया है। वैसे हम गले को जब बनाते हैं तो घटाई करते टाइम ठीक बीच में एक फंदा या तो हम सेफ्टी पिन में बांध कर छोड़ते हैं या हम धागे में बांध कर छोड़ते हैं, लेकिन इसमें मैंने हाफ हाफ दोनों तरफ करके और यहाँ फली का फंदा नहीं छोड़ा था। तो अब हमें यहाँ से एक धागा उठा के बीच की फली का फंदा बुनना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले तो देखिए एक फंदा इधर का और एक फंदा इधर का, इन दो फंदों का ये देखिए इस तरीके से धागा पीछे करके और हम यहाँ दो का एक फंदा बना देंगे। अब हमें जो फली के लिए बीच का फंदा चाहिए वो इनके बीच से यहाँ एक धागा उठाएंगे, इसको हम इस सिलाई पर लेंगे और ये जो दो का एक किया है इस धागे को हम इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो यहाँ से ये गले की जो फली है ये बननी शुरू हो जाएगी। तो अब देखिएगा इधर भी हमारा एक फंदा उल्टा है। तो अब इसको हम टाइट करेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे। तो यहाँ से हम एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे ले जाएंगे, बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। हमने इस फली के दोनों तरफ उल्टे फंदे रखे हैं, इससे इस गले की लुक बहुत अच्छी आएगी। अब देखिए एक सीधा बुनने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे और एक फंदे को हम सीधा बुन देंगे। ऐसे करते हुए इस सिलाई के सभी फंदों को हम इसमें बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक मैंने सिलाई को बना लिया है। अब यहाँ से भी पहला फंदा हमने उल्टा बनाया और यहाँ लास्ट का फंदा भी हमारा उल्टा आया है। अब हमारे पास दो ऑप्शन है, यहाँ तो ये वाला और ये वाला, इन दो का हम एक फंदा कर दें यानी एक फंदा हम घटा दें, या फिर ये भी उल्टा है ये भी उल्टा है, तो इनके बीच से एक फंदा हम एक्स्ट्रा सीधा बुन लें। तो हम एक्स्ट्रा ही बुन लेंगे। यहाँ ठीक बीच में जो इसका शोल्डर का जॉइंट है इसमें से हम एक फंदा और बुन लेंगे, तो यहाँ का फंदा फिर हमारा ये सीधा आ जाएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ से एक लूप उठाई है और इसे हम यहाँ पर बैक साइड से सीधा बुन देंगे।
तो अब देखिए हम कैसे बनाएँगे। तो ये देखिए, अब ये जो हम डिजाइनर बना रहे हैं फंदे, तो इसके लिए हमें अब वैसे तो हम राउंड में बनाते हैं, लेकिन इसके लिए हम यहाँ से टर्न करेंगे। और ये जो बैक साइड से एक फंदा है, इसको हम इस सिलाई पर लेकर आएँगे। देखिए धागे को इस तरीके से पहले अपनी तरफ करेंगे और अब इस बैक साइड की सिलाई में से एक फंदा हम इस तरीके से इस सिलाई पर लेकर आएँगे, ताकि हमारे जो ये जॉइंट हैं ये भी अच्छे से मिलते रहे, हमें इसकी सिलाई ना करनी पड़े। अब हम देखिए धागे को पीछे करेंगे, क्योंकि ये जो फंदा है जब हमने इस साइड से बनाया था तो इसको उल्टा बनाया था, लेकिन यहाँ पर अब ये फंदा हमारा सीधा बनाया जाएगा। तो इसी तरीके से धागे को रखेंगे और इस एक फंदे को हम बैक साइड से सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और यहाँ से अब हम एक फंदे को उल्टा बनाएँगे, धागा पीछे करेंगे। ये एक फंदा हमने सीधी साइड से उल्टा बनाया था क्योंकि हम इसमें टर्न कर रहे हैं, अगर ऐसे ही जाते तो वो चलता रहता, लेकिन ये वाला जो बॉर्डर है इसको बनाने के लिए हमने इसी तरह से बुनना होगा। तो ये वाला फंदा ये हमारा इस साइड से सीधा बनेगा, तो बैक साइड से सिलाई डालेंगे और इसको हम सीधा बुन देंगे। फिर एक फंदा हमारा ये उल्टा, ऐसे करते हुए ये देखिए यहाँ पर जो एक फंदा बीच का फली का है इसी सिलाई में है और एक हम ये, तो इसमें दो फंदे रहने तक बाकी के फंदों को हम एक उल्टा और एक सीधा करते हुए बुन लेंगे। सीधे वाले फंदे को हम बैक साइड से बुनेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने फंदे बना लिए हैं। अब यहाँ पर ये जो दो फंदे हैं, तो देखिए ये एक फंदा तो इधर के जो हमने फंदे उठाए उसमें से है और एक ये जो हमने तीन का एक बनाया वो है। तो अब हम क्या करेंगे, ये देखिए एक फंदा हमारा ये है, पहले इसको ऐसे ले लेते हैं इस सिलाई पर, क्योंकि फंदे हमारे सिलाई में ज़्यादा हैं ना निकले, उसके लिए पहले हम एक फंदा यहाँ से उतारेंगे और इस सिलाई पर ले लेंगे, क्योंकि यहाँ पर गले की फली बनाते टाइम फंदे निकलने का डर होता है। तो इसको हमने इस सिलाई पर ले लिया है। अब एक बार हम इन तीनों को इस सिलाई पर लेकर आएँगे और अब ये देखिए बीच का फंदा हमने छोड़ दिया है, इन दो में सिलाई डाली है। एक बार सिलाई को उतारेंगे, बीच वाले फंदे को हमने आगे कर दिया है।
और ये देखिए, अब ये जो दो फंदे हैं, फली वाला हमने आगे कर लिया है, एक इधर से एक इधर से, इन दो को यहाँ पर कर लिया है। तो इन दो का यहाँ पर हम इस धागे को अपनी तरफ कर लेंगे और एक फंदा ऐसे बना देंगे। अब ये जो फली वाला फंदा है इसको ऐसे उठाएंगे और ये जो हमने दो का एक किया है, ध्यान से देख लीजिएगा, ये हमारा दो का एक किया हुआ है, इसके ऊपर से ऐसे हम पलट देंगे और इसको हम वापस इस सिलाई पर करेंगे और टाइट खींच देंगे। अब हमें अपने आगे जो फंदे हैं उनको ध्यान में रखना है। तो ये वाला जो फंदा है यहाँ पर उल्टा दिखेगा क्योंकि सीधी साइड से यहाँ पर ये फंदा सीधा है। तो इसको हम यहाँ पर टाइट इस धागे को मिलाते हुए उल्टा बुन देंगे, धागे को पीछे लेकर जाएंगे, सीधे फंदे को बैक साइड से सीधा बुन देंगे। ऐसे करते हुए इस सिलाई के सभी फंदों को हम इसमें बुन लेंगे, एक उल्टा एक सीधा, लेकिन सीधे फंदे को बैक साइड से सिलाई डालकर फिर हमें सीधा बनाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस साइड के फंदों को भी हमने बना लिया है। थोड़ा सा इनको टाइट करके रखिए ताकि ये निकले ना। अब हमारे बैक साइड के फंदे हैं, इनको भी हम ऐसे ही बनाएंगे। तो ये वाला फंदा यहाँ पर सीधा है, धागा पीछे करेंगे, इस फंदे को हम बैक साइड से सीधा बुनेंगे और थोड़ा सा धागे को टाइट करके लेंगे ताकि इसके जोड़ जो हैं आपस में सभी सिलाइयों के मिल जाएं। फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा और एक फंदा बैक साइड से सीधा बुनते हुए बैक साइड की सिलाई के फंदों को अब हम इस वाली सिलाई में बुन देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी ये राउंड की दो सिलाइयाँ पूरी हो गई। लेकिन अब हमें इस सिलाई को देखिए सीधी साइड से बुनना पड़ेगा। तो एक फंदा जो हमने इस वाली सिलाई का यहाँ पर लिया था, ये दोनों जॉइंट मिलाने के लिए, तो अब हम यहाँ पर वापस जॉइंट मिलाने के लिए इस सिलाई से एक फंदे को निकाल लेंगे और वापस हमें इस सिलाई पर उसको लेना होगा। तो ये देखिएगा, कहीं से भी हमारे फंदे ना निकलें, उसके लिए इन सभी फंदों को देखिए पहले आप इस तरीके से कर लीजिएगा। अब हमने इस सिलाई से लेना है तो पहले हम इस वाली सिलाई में उतार लेंगे ताकि हमारे फंदे इधर उधर ना निकलें, क्योंकि निकल जाएंगे तो इनको संभालना मुश्किल हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ से उतार के इस सिलाई में ले लिया है। अब हमने इसे वापस इस सिलाई पर डाल दिया है क्योंकि हमें यहाँ पर ये जॉइंट मिलाने हैं। धीरे से इसको हम ऐसे पलट लेंगे और अब ये जो इसकी तीसरी सिलाई है इसको हम सीधी तरफ से बुनना शुरू करेंगे। तो देखिए ये वाला फंदा बनाया हुआ है, ये हमने इस सिलाई से उतार कर वापस इसमें लिया है ताकि इसके जॉइंट मिल जाए।
इन फंदों को आप ऐसे ज़रूर कर लीजिए ताकि ये ना निकले। फिर इस धागे को अपनी तरफ़ लेकर आइए और देखिए ये फंदा इस तरफ़ से उल्टा है। तो इसको हम यहाँ धागे को टाइट करते हुए पहले इसको उल्टा बुन देंगे, फिर धागे को पीछे करेंगे। ये वाला फंदा यहाँ पर सीधा है तो इसको हम बैक साइड से सीधा बुनेंगे। बस इतना ही अंतर रखना है कि यहाँ के जोड़ मिलाने के लिए इस एक फंदे को एक बार उधर करना होगा, एक बार इधर से इधर करना होगा। तो यहाँ का जोड़ अच्छे से मिलता चला जाएगा, क्योंकि अब हम सीधी साइड से बुन रहे हैं तो वही करना है। एक उल्टा और एक सीधा, सीधे वाले को हम बैक साइड से सीधा बुनेंगे और उल्टे फंदे को ऐसे ही जैसे हम नॉर्मल उल्टा बुनते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक और फिर यहाँ तक। यहाँ पर हमें देखिएगा, इस सिलाई में है फली वाला फंदा। तो यहाँ पर एक लास्ट का फंदा रहने तक बाकी के फंदों को एक उल्टा एक सीधा करते हुए सिलाई पलटते जाएँगे और हम यहाँ तक बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक फंदा हमने यहाँ पर रख लिया है और बाकी के फंदों को बना लिया है। अब हमें यहाँ पर देखिए एक फंदा इस सिलाई से और एक फंदा इस सिलाई से, उन दो का एक करके और जो बीच का फली वाला फंदा उसके ऊपर से पलटना है। तो देखिए बैक साइड से ये वाला फंदा हमारा फली का, इसको हम छोड़ देंगे और बैक साइड से इस एक फंदे में हम सिलाई डालेंगे। थोड़ा धीरे से करके इनको हम ऐसे आगे की तरफ़ लेकर आएँगे ताकि फंदा निकालने में आसानी हो जाए। इस फली वाले फंदे को हम ऐसे पकड़ लेंगे ताकि ये खुले ना और इसे हम वापस इस सिलाई पर ले लेंगे और फिर हम इसे इसी पर ले लेंगे ताकि हमें पलटने में आसानी हो जाए। नोक वाली सिलाई है तो अब हम इनको ऐसे करेंगे। अब एक फंदा इस सिलाई का हो गया है, एक इस सिलाई का हो गया है। बैक साइड से इन दो फंदे का हम एक फंदा यहाँ पर सीधा बनाएँगे। और ये देखिए, जब हमने यो दो का एक किया तो अब इसको हम वापस इस सिलाई पर लेंगे। और ये जो फली वाला फंदा है, इसको हम लेंगे और इसके ऊपर से पलट देंगे। तो यहाँ पर तीन फंदे का एक हो गया। इसे हम यहाँ पर बिल्कुल टाइट कर देंगे। इन फंदों को इकट्ठा कर लेंगे, इनको भी इकट्ठा करेंगे ताकि ये फंदे निकल ना पाए। अब हम इसको ऐसे पलटेंगे और इस सिलाई के फंदों को इसमें बुन लेंगे। ये वाला जो फंदा है हमारा सीधा है तो बैक साइड से इसको हम धागा टाइट करके सीधा बुनेंगे। एक उल्टा एक सीधा सेम करते हुए इसे हम यहाँ तक बुन देंगे। तो ये देखिए, अब यहाँ राउंड में हमारी तीन सिलाइयाँ कंप्लीट होती हैं। अब हमें चौथी सिलाई उल्टी तरफ़ से बुननी है। तो सबसे पहले तो हम एक फंदा, ये जो बैक साइड का है, यहाँ से हम पहले ही इस सिलाई में उतार लेंगे ताकि हमारे ये जॉइंट मिल जाए। तो आपने ऐसे ही हर बार इसके जोड़ मिलाने हैं। इधर से एक फंदे को हमने उतारा, और इस सिलाई पर डाल देंगे और फिर हम उल्टी तरफ से इनको बुनना शुरू करेंगे। बुनना हमें ऐसे ही है, ये वाला जो फंदा है इसको तो हम सीधा बुनेंगे, तो यहाँ से धागे को पीछे की तरफ ले जाएंगे ताकि ये जोड़ मिल जाएगा। बैक साइड से फिर इस फंदे को सीधा बनाएंगे, एक उल्टा एक सीधा करते हुए यहाँ तक बुनेंगे। जब यहाँ पर आएंगे तो देखिए ये फली वाला फंदा है, तो एक इस सिलाई में से एक इस सिलाई में से, दो का एक करके इसको हम पलट देंगे। पूरी सिलाई हमारी यहाँ तक जाएगी। फिर जब हमारी पांचवी सिलाई आएगी तो देखिएगा यहाँ से फिर से इस वाले फंदे को वापस यहाँ पर लाएंगे और हम इस साइड से बुनना शुरू कर देंगे। तो ऐसे करते हुए इसमें हमें 10 से 11 सिलाइयाँ बना लेनी है। तो मैं ये 10-11 सिलाइयाँ बुन लेती हूँ, फिर हम इसके फंदे बाइंड ऑफ करेंगे। तो कैसे करने हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो इसी तरह से आपको राउंड में चलना है और आप ये 10-11 सिलाइयाँ बना लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी मैंने ये पूरी 11 सिलाइयाँ बनाकर कंप्लीट कर ली हैं। यहाँ से हमने सिलाई को बुनना शुरू किया था तो यहीं पर आकर इसका 11वीं सिलाई का एंड हो गया है। अब इसमें हम सीधी साइड से यहाँ से फंदे बाइंड ऑफ करना शुरू करेंगे और ऐसे राउंड में करते हुए यहीं पर आ जाएंगे। जब सीधी साइड से फंदे बाइंड ऑफ करेंगे तो देखिए इस तरह से डिजाइनर फंदे वाली चैन आ जाएगी। और जैसे कि हमने ये 11 सिलाइयाँ बना ली हैं और बनाते बनाते आपको ये पता ना लग पाए कि सिलाइयाँ कितनी बनी हैं, तो ये देखिए आप इस तरह से इनको गिन सकते हैं। ये जो हमारी फली है, ये देखिए ऐसे सिलाई रखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारहवीं इसके ऊपर है। तो ये लाइनें आप इसकी गिन लेना तो आपको पता चल जाएगा कि कितनी सिलाइयाँ पूरी हो गई हैं। अब इसमें हम फंदे बाइंड ऑफ करेंगे। तो ये देखिए यहाँ सीधी साइड से हमें फंदे बाइंड ऑफ करने, और अगर आपको जो एक चैन होती है जो कि ऐसे सीधी सीधी चलती है, अगर वो ऊपर लेके आनी हो तो आप इसमें यहाँ से उल्टी साइड से फंदे बाइंड ऑफ करना शुरू कीजिए। लेकिन मैं इसमें डिजाइनर फंदे वाली चैन बनाऊंगी तो ये सीधी साइड है। तो यहाँ से पहले हम दो फंदे का, देखिए इस धागे को थोड़ा टाइट लेंगे ताकि ये जॉइंट आपस में मिल जाए, दो का एक करेंगे। फिर इसको हम ना तो ऐसे ज़्यादा टाइट करेंगे और ना ही ज़्यादा बड़ा। इतना रखने के बाद नेक्स्ट वाले दो फंदे साथ में लेंगे और तीन का एक करेंगे। अब इस फंदे को हम इस तरह से काफ़ी लंबा रखेंगे क्योंकि ये इसका बैक साइड का हिस्सा है। अगर यहाँ से ये खिंच गया तो गले की जो शेप है वो अच्छी नहीं आएगी। अब तीन का एक किया है तो उसी हिसाब से इसको हम थोड़ा लंबा रखेंगे।
जितना आपसे हो सके उतना इसको लूज ही रखिएगा। फिर नेक्स्ट वाले दो फंदे साथ में लीजिए और यहाँ तीन फंदे का एक फंदा कीजिए। फिर से इस फंदे को बड़ा कीजिए इतना लंबा और नेक्स्ट वाले दो फंदे साथ में लेकर तीन का एक कीजिए। तो ये जो हमारे बैक साइड के फंदे हैं यहाँ तक के, इनको मैं इसी तरीके से बाइंड ऑफ कर दूँगी। ये आपने ध्यान में रखना है, जब बैक पार्ट के जो आपके फंदे होंगे उनको बाइंड ऑफ करेंगी तब ये आपका फंदा लंबा होना चाहिए, तभी इस गले की शेप अच्छी आएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बैक साइड के जो फंदे हैं उनको मैंने बाइंड ऑफ कर दिया है। अभी हमें लगभग यहाँ तक के जो फंदे हैं उनको इसी तरह से लूज बंद करना होगा। देखिए इस फंदे को हम बड़ा रखेंगे और फिर नेक्स्ट वाले दो फंदे साथ में लेंगे और दो का एक करेंगे। कम से कम आठ से दस फंदे हमारे बाइंड हो जाएं तब तक हम इसी तरह से इसको बड़ा रखेंगे ताकि ये वाली जो इसकी शोल्डर के ऊपर से इसकी जो शेप आएगी वो अच्छी आ जाए। फिर से हमने देखिए तीन का एक किया, इसे बड़ा किया, फिर नेक्स्ट वाले दो फंदे साथ में लेंगे और यहाँ तीन का एक करेंगे। तो तीन बार हमने ये फंदे बाइंड ऑफ कर दिए हैं फ्रंट वाली साइड से। फिर से इसको बड़ा रखेंगे, नेक्स्ट वाले तीन फंदों को इसके साथ में लेंगे और तीन का एक कर देंगे, क्योंकि दो हमने नेक्स्ट वाले लिए हैं और एक ही वाला। अब ये देखिएगा, मैं आपको दिखा देती हूँ, इस तरह से इसकी शेप आएगी। अब हम जो यहाँ से यहाँ तक के फंदे बाइंड ऑफ करेंगे ये ज़्यादा लूज नहीं करेंगे, इसको हम नॉर्मल रखेंगे इस वाले फंदे को, ना तो ज़्यादा टाइट करेंगे और ना ही इसको लूज छोड़ेंगे। जैसे कि एक नॉर्मल फंदे की बुनाई होती है इतना रख देंगे और तीन का एक करेंगे। फिर से जैसे हम एक फंदा बुनते हैं इतना ही इसका साइज रखेंगे और नेक्स्ट वाले दो फंदे इसमें साथ में लेकर यहाँ तीन का एक कर देंगे। तो ऐसे करते हुए इस सिलाई के फंदों को हम यहाँ तक बाइंड ऑफ करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक मैंने फंदे बाइंड ऑफ कर दिए हैं और जब आप यहाँ तक आ जाओ फंदे बाइंड ऑफ करते हुए तो इतने फंदों को जितना हो सके उतना टाइट हाथ से बंद कीजिए ताकि यहाँ से ये ढीला ना पड़े और इसकी जो वी शेप है वो अच्छी आ जाए। अब देखिए इस सिलाई के फंदे बच गए हैं तो इस वाले फंदे को भी हम टाइट करेंगे और 10-12 फंदे बाइंड हों तब तक हमें इसी तरह से देखिए बिल्कुल टाइट करना है इसको और यहाँ तीन का एक कर देंगे। फिर से इसको वापस सिलाई पर लाएंगे और बिल्कुल टाइट करते हुए तीन का एक कर देंगे। फिर से वापस सिलाई पर लाएंगे और यहाँ तीन का एक करेंगे।
तो यहाँ पर चार से पाँच बार आप थोड़ा सा टाइट हाथ से बंद कीजिए, फिर जैसे हम एक नॉर्मल फंदे की बुनाई करते हैं ऐसे आप इसको बंद कीजिएगा। इसमें इसकी जो शेप होती है ना, ये वाली जो इसकी हमारी ये वाली जो लाइन बनती है, ये ज़्यादा ढीली ढाली नहीं बनेगी और बिल्कुल ही टाइट हाथ से बंद करेंगे तो एकदम से वो खिंच जाएगी, इसलिए थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए बाइंड ऑफ करना है। फिर जब इसके यहाँ पर बारह तेरह फंदे बच जाएं तो थोड़ा सा धागे को लंबा रखते हुए जैसे मैंने बैक साइड से बताया था वैसे बाइंड ऑफ कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक हमने फंदे बाइंड ऑफ कर लिए हैं। अब देखिए यहाँ से फंदे बंद करना शुरू किया तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपको एक छेद सा नज़र आएगा। इसके जोड़ को मिलाने के लिए इस साइड से हम देखिए इस फंदे को उठाएंगे और यहाँ पर अब हम दो का एक करेंगे। इससे इसका जो ये जोड़ है ये अच्छे से मिल गया है। अब इसके बीच में से ऊन को निकालेंगे और टाइट करेंगे और इसको ऐसे खींच देंगे। अब देखिए जैसे मान लिया इस ऊन को हम यहीं पर काट देते हैं तो ये जोड़ खुलने का डर रहता है। अब हम क्या करेंगे, देखिए इसको यहाँ अंदर की तरफ या तो इस धागे को सुई में डाल लीजिए, आसानी हो जाएगी, नहीं तो आप सिलाई से भी ऐसे धागा उठाइए, ऐसे करके फंदा बनाएंगे, इसके बीच में से ऊन को निकालेंगे और फिर धागे को हम खींच देंगे। ऐसे हम यहाँ नीचे तक लेकर आएंगे। फिर ऐसा करने के बाद ये जो धागा होता है ये बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। तो आप बार-बार इसमें ऐसे ही फंदे बनाते जाइए और यहाँ पर लाके बांध के काट दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जो गले की शेप है वो बहुत ही अच्छी आई है। तो चलिए अब मैं आपको इसकी सिलाई करना भी बता देती हूँ, क्योंकि sweater तो हमारी बनके तैयार हो जाती है, लेकिन अगर उसकी सिलाई अच्छे से ना हो तो पूरे प्रोजेक्ट का काम ही बिगड़ जाता है। तो ये देखिए इसकी जो हम सिलाई करेंगे, थोड़ी सी सिलाई तो ये जो हमने आर्म होल बनाई है यहीं पर एक बड़ा सा धागा छोड़ दिया था, इससे करेंगे। और कुछ सिलाई हम यहाँ से करना शुरू करेंगे, क्योंकि इधर भी हम जब फंदे डालते हैं तो हमारा धागा बच जाता है। तो इस धागे के हिसाब से जितना कम लगे उतना आप यहाँ रख लीजिए। तो अब हम इसको पहले उल्टा करेंगे। तो ये देखिए इसे मैंने उल्टा कर लिया है और ये जो धागा है इसको मैंने सुई में डाल लिया है। अब ये जो आर्म होल का बॉर्डर है इसकी हम बिल्कुल बारीक सिलाई करेंगे। तो पहले तो हम इसके दोनों जो जॉइंट हैं इनको अच्छे से मिला देंगे और इस तरीके से मिलाएंगे कि इसमें फिनिशिंग बहुत अच्छी आनी चाहिए, बाहर की तरफ इसकी सिलाई नज़र नहीं आनी चाहिए। तो इस तरह से करके आप इनके जोड़ मिलाइएगा।
और जोड़ मिलाने के बाद ये देखिएगा, एक फंदा हमारा इधर से सिलाई का है और एक इधर से है। ऐसे करके आप इसकी सिलाई कीजिएगा। बिल्कुल बारीक जब इसकी सिलाई होगी आर्म होल में तो इस sweater की लुक ही बहुत अच्छी आएगी। तो देख लीजिए, बिल्कुल एक फंदा इधर से और एक इधर से, ऐसे करते हुए यहाँ तक सीलना है हमने। नीचे की जो सिलाई है वो हम थोड़ी सी अलग तरीके से करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमने इसकी फंदे उठाई हुई लाइन यहाँ पर है, इसको अच्छे से मिला दिया है। ये जो लाइन है ये बिल्कुल सीधी सीधी मिलनी चाहिए, अगर थोड़ी सी भी ऊपर नीचे हो जाएगी तो ये यहाँ की शेप ख़राब हो जाएगी। अब जो हम नीचे की सिलाई करेंगे वो देखिए किस तरीके से करेंगे। सबसे पहले तो आप अपने sweater को इस तरीके से मिला लीजिएगा, और अगर आपको लगे कि आपका कोई भी पार्ट खिंच सकता है, ऊपर नीचे हो सकता है, तो इस तरह से करके बीच-बीच में सेफ्टी पिन लगा सकती हैं। अब मेरी तो आदत बन चुकी है इसलिए मैं ऐसे ही पकड़ के सिलाई कर लेती हूँ, लेकिन अगर आपको लगे कि ये वाला ज़्यादा खींच रहा है या ये वाला ज़्यादा खींच रहा है तो बीच-बीच में सेफ्टी पिन लगा दीजिए, जिससे इधर का या इधर का कोई भी पार्ट खींचने ना पाए। अब हम देखिए इसकी जो नीचे की सिलाई करेंगे वो किस तरीके से करेंगे। यहाँ से ऐसे सुई डालेंगे और ज़्यादा मोटी सिलाई हम यहाँ से भी नहीं करेंगे। बिल्कुल एक एक फंदा जो हम स्टिच छोड़ते हैं सिलाई का, उसी में ये सिलाई कंप्लीट करनी है। ऐसे सुई डालने के बाद इसको हम ऐसे करके निकाल देंगे। और देखिए एक तो होता है हम ऐसे खींच दे हैं, इसको ऐसे नहीं खींचना है, ऐसे रखना है नॉर्मल। अब जहाँ से ये धागा निकला है ठीक इसके पीछे की तरफ ऐसे सुई डालेंगे और जहाँ ये धागा है इसके अगले हिस्से पर इस सुई को हम निकाल देंगे। और नॉर्मल रखिएगा, ऐसे मत खींचिएगा, ऐसे रखिएगा। फिर से जहाँ से ये धागा निकला है इसके पीछे की तरफ से हम ऐसे सुई डाल लेंगे और जहाँ धागा है इसके थोड़ा सा आगे हम सुई को निकाल देंगे। एक बार फिर से देख लीजिए, यहाँ पर ये धागा है तो इसके पीछे की तरफ से हम ऐसे सुई डालेंगे। जहाँ धागा है पीछे की तरफ ले गए हैं और अब हम यहाँ इसको निकाल देंगे। अब हमारा जो ये धागा जितना भी है इससे हम ऐसे ही सिलाई कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जितना हमने यहाँ से धागा लिया था उसकी सिलाई हमारी यहाँ तक कंप्लीट हुई है। अगर आपका थोड़ा सा और बड़ा होगा तो नीचे तक आ जाएगी, लेकिन अब जो एक लंबा सा धागा हमारा यहाँ फंदे डालते टाइम बच गया था उसको मैंने सुई में डाल लिया है। इधर से भी हम इसकी सिलाई करेंगे तभी तो हमारे ये जो बॉर्डर में फिनिशिंग आती है वो आएगी। अब देखिए सबसे पहले तो हम इसके भी ये दोनों जॉइंट अच्छे से मिलाएंगे और यहाँ पर ये जॉइंट इस तरीके से मिलने चाहिए, ये पता ही नहीं चले कि हमने ये दो पार्ट अलग-अलग जॉइंट किए हुए हैं। ये देखिए एक से दो बार आप सुई को निकाल दीजिए, मैंने यहाँ पर तीन बार निकाली है।
तो ये देखिए जॉइंट इसके अच्छे से मिल गए हैं। अब इस बॉर्डर की सिलाई भी जैसे हमने आर्म होल की की है वैसे नहीं करेंगे। यहाँ से तो हम जैसे ऊपर से सिलाई करते आए हैं ठीक वैसे करेंगे। देखिए ऐसे सुई डालेंगे और बिल्कुल जो एक एक फंदा हमने एस छोटा हुआ उसी में से हम ऐसे सुई डालेंगे और इस तरीके से निकाल देंगे। ज़्यादा मोटी सिलाई नहीं करनी है, जितना हो सके आप ध्यान रखिएगा कि जो एक एक फंदा है स्टिच का उसी में हमने इसकी सिलाई को कंप्लीट करना है। अब देखिए जहाँ से हमारा धागा निकला ठीक उसके पीछे की तरफ सुई डालेंगे और अगले हिस्से पर हम ऐसे सुई को निकाल देंगे। ऐसे करते हुए अब हम इसकी सिलाई करेंगे और यहाँ तक ला देंगे इसको सिलते हुए। ये जो धागा इसके साथ हम फिर इसको बांध देंगे तो दोनों जोड़ आपस में मिल जाएंगे। एक बार फिर से देख लीजिए, फिर मैं आपको पूरी सिलाई कंप्लीट करके दिखाऊंगी। इसके पीछे की तरफ ऐसे सुई डाल लेंगे और देखिए जो बॉर्डर है, बॉर्डर से बॉर्डर की लेंथ मिलनी चाहिए, ऊपर नीचे नहीं खींचनी चाहिए। और फिर इसके अगले हिस्से पर हम सुई डालेंगे और ऐसे निकाल देंगे। फिर से इसके पीछे की तरफ सुई डालेंगे और अगले हिस्से पर ऐसे निकाल देंगे। तो पूरी मैं सिलाई करके फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सिलाई के बाद आप इस sweater की फाइनल लुक देख लीजिए। बहुत ही सुंदर सा डबल एक्सल साइज़ का ये जेंट्स sweater बनके तैयार हो गया है और इसके बाकी के सभी पार्ट अपलोड हो चुके हैं। अगर आपने इसके बाकी के पार्ट नहीं देखे हैं तो चार पार्ट इसके चैनल पर ज़रूर देख लीजिए। ये पार्ट नंबर पाँच है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, ये sweater पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.